आज का टाइटल पहला लेते हैं Particular cases of the circle. ये एक्चुअल में क्या है, various cases of the circle है। ये क्या होता है, शुरू शुरू में टाइम लेती है, अगर आपने एक दो बार कर लिया तो फिर आपको धीरे धीरे क्वेश्चंस के साथ साथ समझ में आने लग जाते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल क्वेश्चन का होता है, ठीक है। चलिए, क्या है साहब ये Particular cases जो भी है, अगर देखा जाए तो पहला है कि जब सर्कल जो है वो एक्स एक्सिस को टच करता हो। अब बट ऑब्वियस है कि अगर सर्कल जो है वो एक्स एक्सिस को टच करेगा तो एक बार के लिए मैं अगर by the way H comma K अगर सेंटर मान लेता हूं, ठीक है, तो देखिए साहब अगर इसको देखा जाए ये अपना एक्स एक्सिस है, ये अपने सर्कल हैं दो, चाहे ऊपर देख लें चाहे नीचे देख लें, दोनों ही केसेस में ये एक्स एक्सिस को टच कर रहे हैं। अच्छा, अगर मैं सर्कल की रेडियस are मानता हूं तो ये डिस्टेंस are हो गई, सही है। ये डिस्टेंस जो होगी ना, ये बेसिकली उसकी हाइट होती है, और हाइट माने होता है वाई, हाइट, हाइट कितनी होगी आर, ये हाइट आर हो गई और हाइट माने वाई, इसलिए इसका वाई कोऑर्डिनेट आर हो गया। अगर ऊपर है तो प्लस आर, नीचे हो तो माइनस आर, ठीक है ना। अगर बिलो एक्स एक्सिस होगा तो कैसे बोलना है, माइनस आर. हाँ, ये एच क्या चीज है, एच तो एक्स कोऑर्डिनेट है, ये हमेशा ओरिजिन से डिस्टेंस को बताएगा। ये ओरिजिन से किसको बताएगा, डिस्टेंस को, कि किस तरफ पड़ रहा है। तो हम तो एच कोमा आर बोलते हैं, क्लियर, क्या बोलेंगे, एच कोमा आर. तो हमारे लिए इक्वेशन ऑफ सर्कल हो जाएगी एक्स माइनस एच का whole square plus y minus R का whole square is equal to R square, अगर ऊपर हो तो, और अगर नीचे हो जाए तो यहाँ पे प्लस आर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैं आर की जगह पे क्या भर दूंगा, माइनस आर, तो माइनस ऑफ माइनस आर की वजह से प्लस आर हो जाएगा। इसीलिए हम लोग प्लस माइनस आर दोनों लेके चलते हैं। कब? जब एक्स एक्सिस को टच करे, ठीक है। अगर यही अगर by the way Y axis को टच कर रहा हो तो दिखने में कैसा होगा, ठीक है, दिखने में ऐसा होगा, वाई एक्सिस को टच कर रहा है। अब देखिए साहब, रेडियस कितनी है, आर है, और यो एक्स कोऑर्डिनेट होता है, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट हो गया आर, जबकि इधर वाला इस साइड पड़ने की वजह से हो गया माइनस आर. तो मतलब रेडियस ही नहीं दे रखी, एक तरह से एक्स कोऑर्डिनेट भी दे रखा होगा जब वाई एक्सिस को टच करेगा। अब एक्स कोऑर्डिनेट दे रखी है लेकिन वाई कोऑर्डिनेट तो नहीं पता ना, तो उसे तो मैं के ही मानूंगा ना। तो इस साइड वाली मेरी इक्वेशन कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस आर का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का स्क्वायर इज इक्वल टू में रेडियस का स्क्वायर, रेडियस आर है तो आर स्क्वायर हो गया। जबकि इधर वाले की अगर इक्वेशन की बात करेंगे तो एक्स माइनस आर का whole square plus y minus k का स्क्वायर इज इक्वल टू में आर का स्क्वायर। अब ये इक्वेशन और ये इक्वेशन में सिर्फ एक ही चीज का फर्क है, यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है, ठीक है ना। तो लेफ्ट हैंड साइड भी पड़ेगा तो प्लस आर, इधर की तरफ पड़ जाएगा तो माइनस आर. वैसे इतना दिमाग से रटना नहीं है, सिर्फ ये सोचना है क्या हो सकता है, और फिर तो इन दोनों को मर्जअप करके इक्वेशन लिखी जा सकती है ये वाली, ठीक है ना। तो किसी ने इन दोनों को मर्ज करके एक साथ में ये वाली इक्वेशन लिख दी है, ठीक है। तो प्लस माइनस आर इस गुण में इतना। फिलहाल मैं ये सब साफ कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि इन लोगों ने इतनी बढ़िया मेहनत से सुंदर सुंदर डायग्राम बनाए, इतने तो अपने से कॉपी पे नहीं बनते।
ठीक है, तो वाई एक्सिस को टच करेगा तो ऐसा सोचना है। अब चलते हैं अगले पे। अच्छा, अगला टाइटल है कि जब Circle जो है वो ओरिजिन से पास हो और एक्स एक्सिस पर उसका सेंटर आ जाए। देखिए साहब, ये अपना Circle जो ओरिजिन से पास हो रहा है, चाहे लेफ्ट में देखो चाहे राइट में देखो, दो पॉसिबिलिटीज है। एक्स पे इसका सेंटर है, मान लेते हैं ये सेंटर है, अगर ये सेंटर है तो ये रेडियस हो गई, ये रेडियस होते ही ये आर कॉमा जीरो हो गया, जबकि उधर वाला कितना हो गया, obviously minus R comma zero, क्योंकि ये इधर जाएंगे तो ये आर की जगह पे माइनस आर लगवा लेगा, डिस्टेंस तो आर ही होगी लेकिन centre minus R comma zero होगा। अब किसी ने अगर बाय the way मुझसे इसकी इक्वेशन पूछी तो एक्स माइनस आर का स्क्वायर वाई माइनस जीरो का square is equal to radius का स्क्वायर, जबकि इधर वाले की कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस आर का square plus y minus zero का स्क्वायर is equal to R का स्क्वायर। सही है। तो अगर बाय the way अपन यही इनकी बात को दिल से लगाते हुए देखें तो वाकई में दो पॉसिबिलिटीज थी, दो सेंटर आए, minus R zero R zero, और अगर देखा जाए तो हमारे पास equation of Circle I plus minus R, और वाई की जगह पे तो जीरो ही लगेगा, वाई माइनस जीरो कहने का मतलब is equal to R square. ठीक है, ये दो केसेस बहुत सिंपल सिंपल से, तो ये तो कोई बहुत विशेष वाली बात नहीं है, इसको वाई स्क्वायर लिख दिया गया है, तो पॉसिबिलिटीज ये है, है ना, इसे भी कॉपी कर लें। आगे चलते हैं अपन नेक्स्ट, है ना, अगले पॉइंट पे बात करते हैं। हाँ, अगला पॉइंट क्या कहता है कि when the circle passes through origin and the center lies on y axis, clear है, and the center lies on y axis, clear. हम्म, अब centre lies on y axis की अगर अपन लोग बात करें तो कैसे सोचा जाएगा वो देखते हैं जरा। आ, अगर फोटो के हिसाब से देखा जाए तो ये ऊपर की तरफ बनते हुए और नीचे की तरफ बनते हुए दो Circle, एक इधर और एक इधर, देखा आपने? हाँ एग्जैक्टली। अब देखो ये रेडियस अगर आर है तो ये इसकी हाइट भी है ना, ओरिजिन से ऊंचाई है ना, तो इसका मतलब ये इसका वाई कोऑर्डिनेट देगा आर। तो इसकी इक्वेशन अगर कोई देखेगा तो एक्स माइनस जीरो का square plus y minus r का square is equal to r square. इधर वाले के अंदर क्या हो जाएगा, जबकि एक्स माइनस जीरो का स्क्वायर वाई प्लस आर का square is equal to r square, और दोनों को सॉल्व कर लो आप, एक साथ लिख दिया और ये अपनी इक्वेशन आ गई। तो ये तीसरा केस हुआ, ओ सॉरी चौथा केस हुआ, ठीक है ना। अब चलते हैं और आगे। अब ये तो तब हुआ जब ओरिजिन से गुजर रहे हैं, कभी एक्स एक्सिस पे सेंटर रख रहे हैं, कभी वाई एक्सिस पे सेंटर रख रहे हैं। अगला, अगला क्या कहता है, अगर बाय the way आपका Circle दोनों एक्सिस को टच कर जाए, ऐसे चार पोजीशन संभव है, इधर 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 इधर, सही है। अच्छा, अब क्योंकि इसकी रेडियस आर है तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट भी आर हो गया और वाई कोऑर्डिनेट भी आर हो गया, तो इसलिए r comma r first quadrant में हुआ, जबकि सेकंड क्वाड्रेंट में जाते ही माइनस आर कॉमा आर, याद है ना, एक्स नेगेटिव हो गया, यहाँ दोनों ही नेगेटिव हो गए। अच्छा, अब मान लो किसी ने मेरे से कहा कि सर मुझे तो आप इसकी इक्वेशन बताओ इस Circle की, तो मैंने कहा इसकी इक्वेशन हो जाएगी एक्स प्लस आर का square plus y plus r का square is equal to r square. अब किसी ने कहा नहीं नहीं सर मुझे तो इसकी इक्वेशन चाहिए थी, तो एक्स प्लस आर का स्क्वायर वाई माइनस आर का square is equal to r square. कौन सा फार्मूला लगा रहे हो सर आप? एक्स माइनस ए का स्क्वायर वाई माइनस बी का square is equal to r square.
सही है। तो अब ये इसकी वजह से एक बार प्लस आर माइनस आर कब तक झेलेंगे, तो हम लोग सीधा ही लगा देते हैं। क्लियर है?